और यूक्रेन के शहर bucha में हुए नरसंहार पर पूरी दुनिया की नजर है। bucha में घोर तबाही की खबर सामने आई है। तबाही के बाद पहली बार Zelenskyy bucha में बर्बादी देखने वहां पहुंचे। एक एक कोना उनकी तरफ से देखा गया और कहा गया कि इसके लिए पुतिन जिम्मेदार है। तो वहीं अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने इसे पुतिन की क्रूरता कहा, ब्रिटेन ने इसे नरसंहार के सबूत कहा, तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने कहा कि ये युद्ध अपराध की तरफ इशारा करते हैं। ये पांच तस्वीर आप देखिए, शहर में तबाही के बाद किस तरीके से अब अलग-अलग देश सीधे तौर पर पुतिन को सवालों के कटघरे में खड़ा करते हुए। और रूस की सेना कीव से पीछे हट गई है, लेकिन वो अपने पीछे तबाही के वो निशान छोड़ गई है जिसे शायद ही कीव के लोग कभी भुला पाए। News18 की टीम ग्राउंड जीरो से कीव की तबाही की पल पल की रिपोर्ट आपको दिखा रही है। News18 के संवाददाता अरुण सिंह कीव के उस इलाके में पहुंचे जहां रूस ने बमबारी कर सब कुछ तहस नहस कर दिया है।
रूस की मिसाइल, रूस के रॉकेट, रूस के फाइटर जेट्स ने किस तरह से यूक्रेन को तबाह किया है, उसकी एक और तस्वीर News18 India पर आप इस वक्त देखेंगे। ये देखिए मेरे पीछे, ये बड़ा सा स्विमिंग पूल था और कई मंजिला स्विमिंग पूल था। ये बहुत ही आधुनिक स्विमिंग पूल था जिसमें एक मिसाइल आकर के गिरती है और ये इतना मजबूत स्ट्रक्चर धाराशायी हो जाता है। आपको मैं दिखा रहा हूं तस्वीरों में, आप मेरे साथ आइए और देखिए कितनी मोटी बीम है ये। ये जो स्ट्रक्चर है बहुत ही मोटा है, सीमेंटेड है और कितनी मोटी सरिया इसके अंदर लगी हुई है, लेकिन एक मिसाइल ने पूरा तबाह कर दिया। ये देखिए ऊपर तक तस्वीरें देखिए आप कि इस स्विमिंग पूल को जहां पर बहुत सारे लोग आते थे और इसमें sports जिम भी थी, तो जिम भी थी, इस जो खिलाड़ी यहां पर आते थे उनको यहां से उसी वक्त कुछ देर पहले सायरन बजने पर निकाला गया था, उसके बाद ही यहां पर अटैक हुआ था जिसमें लोगों की जान तो बच गई, लेकिन डिस्ट्रक्शन कैसे हुआ है, तबाही कैसे हुई है, ये देखिए। इतना मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर था, इतना मजबूत इसकी बीम थी। अगर मैं आपको दिखाऊं तो देखिए ये, आ, दो से ढाई फुट, दो से ढाई फुट चौड़ा और लगभग ढाई से तीन फुट मोटा, और तमाम इसमें देखिए कितनी सरिया लगी हुई, कितनी मोटी मोटी ये सरिया लगी हुई, इसके बावजूद ये ताश के पत्ते की तरह बिखर गया। आपको एक और तबाही की तस्वीर दिखा रहा है यूक्रेन के उन इलाकों की जहां रूस ने हमला करके पूरे शहर, शहर को बर्बाद कर दिया था।
और यूक्रेन की राजधानी कीव से रूस की सेना जरूर लौट गई है, लेकिन जो पीछे मंजर छोड़ गई है वो तबाही वाला है। हर तरफ बर्बादी दिख रही है, बर्बाद इमारतें दिख रही हैं, सड़कें वीरान है, सन्नाटा है, सबसे व्यस्त शहर थम सा गया है। हर एक शहर जहां पर इस वक्त मातम भरी तस्वीरें निकलकर सामने आ रही है, वो साफ गवाही दे रही है कि 40 दिन बाद अब स्थिति भयानक हो चुकी है।
और वहीं युद्ध के बाद राजधानी कीव बिल्कुल बदल चुका है। रूस की सेना कीव छोड़ चुकी है और ऐसे में लोगों की आवाजाही शुरू हो चुकी है, लेकिन बर्बादी इतनी ज्यादा बड़ी है कि इस मलबे को हटाने में भी कई दिन लग जाएंगे। राजधानी कीव जहां पर चारों तरफ मलबा बिखरा हुआ है, कीव से भले ही रूस की सेना पीछे हो चुकी है, लेकिन तबाही के निशान इतने ज्यादा गहरे हैं कि यहां पर कई दिन कई महीने लग जाएंगे मलबे को हटाने के लिए। आप देखिए किस तरीके से रास्तों को ब्लॉक कर दिया गया है, चारों तरफ मलबा बिखरा हुआ है। रिहायशी इलाकों पर सबसे ज्यादा रूस की सेना कहर बनकर टूटी। राजधानी कीव का ये वो हाईवे जो कि लगातार इस वक्त बर्बादी की ओर बढ़ता हुआ दिखाई दिया। राजधानी कीव जो कि अपनी खूबसूरती के लिए जाना जाता था, लेकिन अब यहां पर केवल और केवल तबाही के निशान। और यूक्रेन ने बूचा में न सिर्फ बर्बरता से आम नागरिकों की हत्या का आरोप लगाया, बल्कि यूक्रेन ने महिलाओं के साथ हैवानियत की आशंका भी जताई।
बुचा के इस बेसमेंट को देखिए, पूरे बेसमेंट में लाशों का अंबार लगा है। यूक्रेन का दावा है कि इस बेसमेंट को रूस की सेना ने दो हिस्सों में बांट दिया था। एक हिस्से को टॉर्चर रूम बना दिया था, जहां बुचा के लोगों को यातनाएं दी गई, प्रताड़ित किया गया और उसके बाद उन्हें बेसमेंट के दूसरे हिस्से में ले जाकर जान से मार दिया गया। बुचा का ये वीडियो भी खुद ब खुद यहां हुई बर्बरता का बयान है। यहां से जिस शव को बाहर निकाला जा रहा है वो उस महिला की बेटी है। इस मां की आंखों के सामने ही उसकी बेटी को मार दिया गया। मां ने अपनी बेटी को जैसे तैसे यहां मिट्टी दी। अब जब रूस की सेना बुचा से बाहर चली गई, तब महिला ने अपनी आप बीती यूक्रेन के सैनिकों को बताई, जिसके बाद बेटी के शव को बाहर निकाला गया। यह घटना तो बस एक मिसाल भर है। बुचा में बर्बरता की ऐसी तमाम दर्दनाक कहानियां दफन रही जो अब धीरे-धीरे दुनिया के सामने आ रही।
Ішов у, е, брати дрова, і відки не візьмись, вони, вони це, почали стріляти. То попали чуть вище п'яти, чуть вище п'яти, ну, у кістку, роздробили повністю. Той упав, а стрілець каже, не, не кричи, е, я цей, бо будуть стріляти. Вони розвернулися, вони йому, хлопці, перерубали повністю ліву сторону ноги, вона була на калоші. Оця сторона вся прострелена і чуть-чуть нижче візка, ну, типа контроль.
यूक्रेन का दावा है कि बुचा में कई महिलाओं के बिना कपड़ों के शव मिले हैं, जिससे उनके साथ हैवानियत की आशंका भी जताई जा रही है। यूक्रेन के युद्ध क्षेत्र में मौजूद News18 India संवाददाता अरुण सिंह ने 2014 से 2019 तक यूक्रेन के राष्ट्रपति रहे पेट्रो पोरोशेंको से एक्सक्लूसिव बातचीत की है। बुचा में हुए नरसंहार पर यूक्रेन के पूर्व राष्ट्रपति का क्या कहना है, इसे सुन लीजिए।
Mister President, former President, what is the situation, ground situation here, and how do you feel the America is behaving? You asked them to help, military aid, everything, but how do you think that what they are doing, that is enough? European Union, US and the world.
You're here, and from here to Bucha is just a couple kilometers.
And uh, my battalion staying here, not very much, not very far from here, and see with our own eyes the Russian tanks, Russian soldiers. And with this situation, we were the first uh, who entered Bucha.
Bucha में 400 से ज्यादा लोगों के शव अब तक मिल चुके हैं। शवों के मिलने का सिलसिला बढ़ता चला जा रहा है। इन लाशों को दफन करने के लिए 45 फुट में फैली एक कब्र खोदी गई है। मैक्सार टेक्नोलॉजी ने इसकी सैटेलाइट तस्वीर जारी की है। इन तस्वीरों में bucha के सेंट एंड्रयू और पायर बोजनोहो ऑल सेंटर के चर्च में 45 फुट लंबी कब्र दिखाई दे रही है। रिपोर्ट के मुताबिक कब्र के ऊपर की मिट्टी खून से पूरी तरह से लाल थी। यहाँ की तस्वीर पहले कुछ ऐसी नजर आती थी, लेकिन अब ऐसी दिख रही है। चर्च के कैंपस में दफन लाशों को साफ साफ देखा जा सकता है। यूक्रेन का आरोप है कि रूसी सैनिक bucha शहर में अपने पीछे एक भयावह मंजर छोड़ गए।
Світ бачив вже багато воєнних злочинів у різні часи, на різних континентах, але настав час зробити все, щоб воєнні злочини російських військових стали останнім проявом такого зла на землі. Кожен винний у таких злочинах буде внесений у спеціальну книгу палачів.
Zelenskyy ने पुतिन पर bucha में नरसंहार का आरोप लगाया है। जवाब में रूस ने bucha की तस्वीरों और वीडियोस को फर्जी बताया है। Zelenskyy का आरोप है कि हत्या से पहले महिलाओं से रेप किया गया। वहीं रूस का कहना है कि रूसी सेना के निकलते वक्त मेयर ने कोई आरोप नहीं लगाए थे। यूक्रेन ने आरोप लगाया कि रूसी सैनिकों ने हत्या के बाद बहुत से शवों को जला दिया, जबकि रूस की तरफ से कहा गया कि रूस की सेना के निकल जाने के बाद यूक्रेन की सेना ने bucha में आर्टिलरी फायरिंग की थी। Zelenskyy ने मांग की कि रूस युद्ध अपराध पर लगाम लगाए। वहीं रूस ने इसे सिरे से खारिज करते हुए इसे यूक्रेन पर उकसाने का आरोप लगाते हुए यूएन से जांच कराने की बात कही।
और bucha की सड़कों पर लाश की वीडियो बहुत कुछ बयां कर रहे हैं। सड़क पर लाशें पड़ी हुई है। अमेरिका मीडिया का यह दावा है कि ये शव हफ्तों से सड़कों पर पड़े थे, जो मार्च मध्य के हो सकते हैं, जबकि रूस ये दावा कर रहा है कि उनकी सेना 30 मार्च को bucha छोड़ चुकी थी और नागरिकों को नुकसान नहीं पहुंचाया गया। लगातार जो आरोप रूस पर लगते हुए नजर आ रहे हैं, उन सभी आरोपों को खारिज करता हुआ रूस कि जो भी नरसंहार के आरोप, चाहे वो अमेरिका की तरफ से, यूक्रेन की तरफ से लगाए गए हैं, वो सभी बेबुनियाद है। तो bucha में जहां पर 400 से ज्यादा सिविलियंस को मौत के घाट उतार दिया गया है और सीधे तौर पर Zelenskyy पहली बार राजधानी कीव से निकलकर bucha पहुंचे, वहां के हालात का जायजा लिया और सीधे तौर पर पुतिन पर आरोप लगाते हुए कि यह जिम्मेदारी पुतिन की है, नरसंहार जो यहां पर किया गया है सीधे तौर पर उसके लिए रूस जिम्मेदार है। लेकिन रूस ये कह रहा है कि उनकी छवि को बर्बाद करने के लिए ये आरोप वहां पर मढ़े गए हैं। लेकिन आपको यह भी बता दें कि राजधानी कीव में रूस ने रिहायशी इलाकों पर जमकर गोलीबारी की, जिससे वहां भारी नुकसान हुआ है। वहां बड़ी बड़ी इमारतें रूसी हमले में जमींदोज हो गई है। News18 के संवाददाता अरुण सिंह की इस रिपोर्ट में राजधानी कीव की तबाही की आंखों देखी, आप देखिए।
यूक्रेन पर रूस के हमले की एक ऐसी एक्सक्लूसिव तस्वीर मैं आपको दिखाने जा रहा हूं जो देख करके आप दहल जाएंगे। News18 India उन जगहों पर जा रहा है जहां रूस के हमले के बाद भयानक तबाही मची है। आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आप डर के मारे थरथरा उठेंगे इस कल्पना से कि जो लोग उस वक्त यहां रहे होंगे उनका क्या हश्र हुआ होगा, कैसे उन्होंने इस जगह को छोड़ा होगा, क्योंकि रूस ने अचानक हमला किया था, तेज हमला किया था और उस हमले में बहुत सारे घर, बहुत सारे कॉम्प्लेक्स, बहुत सारी बिल्डिंग बर्बाद हो गई थी। तो सीधे कमलदेव जी तस्वीर दिखाइए। ये देखिए, ये तस्वीर गवाही देती है कि यूक्रेन पर रूस का हमला कितना खतरनाक और कितना गंभीर था, कितना तेजी से उसने हमला किया था, पलक झपकते हमला किया था और संभलने का मौका नहीं दिया था। ये बिल्डिंग कई मंजिला बिल्डिंग है जिसके चारों तरफ आपको तबाही के निशान दिख रहे होंगे, चारों तरफ आपको तबाही का मंजर दिख रहा हो दिख रहा होगा, चारों तरफ आपको बर्बादी का मंजर दिख रहा होगा। इतनी बड़ी बिल्डिंग थी लेकिन इसका आधा हिस्सा इधर धराशायी हो गया और आधा हिस्सा अभी बचा हुआ है, लेकिन अब वो रहने लायक नहीं है। दिखाता है, ये गवाही दे रही है तस्वीर कि किस तरह से रूस की सेनाओं ने बड़े बम, बड़ी मिसाइल और बड़े रॉकेट से यूक्रेन पर हमला किया था।